नमस्कार, पुनः हृदय से स्वागत आप सभी लोगों का, अभिनंदन वंदन। जय श्री राम, हर हर महादेव, भारत माता की जय, वंदे मातरम, गौ माता की जय, माता पिता की जय। कैसे हैं आप सभी लोग? बढ़िया हैं। कल जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, महामाई का प्रसाद काली पूजन पर दिव्य प्रसाद हमारे उन लोगों को दिया गया जो पिछले तीन महीने से अच्छे कमेंट हमारे शेयर कर रहे थे, वीडियो को शेयर कर रहे थे, लाइक कर रहे थे, मेरा सहयोग कर रहे थे। आज हमारी वीडियो बिजनेस के लिए, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनिएगा, ये चूंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बिजनेस बिजनेस होता है, व्यापार व्यापार होता है कि आप वो चाहे छोटे से आप इतना सा सामान लेके अगर आप सड़क पे बैठे हैं वो भी बिजनेस है, या बहुत बड़ी फैक्ट्री है आपका, कई देशों में काम चल रहा है, वो भी बिजनेस है। बिजनेस कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, सोच छोटी बड़ी होती है और छोटा से ही बड़ा सिस्टम होता है। तो हम बिजनेस में अक्सर देखते क्या है कि कोई बिजनेस हमने स्टार्ट किया, शुरू शुरू में बहुत अच्छा चलता, बहुत अच्छा चलता, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है उतना ही नुकसान, उतना ही घाटा, अंततः ग्राहक कट जाते हैं, कस्टमर हमारे कट जाते हैं, दिन में बोहनी होना भी मुश्किल हो जाती है। बिजनेस व्यापार करते समय आपको बहुत जल्दीबाजी नहीं करना चाहिए। सबसे पहले अपना देखना चाहिए कि हमारे अगर जन्मपत्री है, जन्मपत्री के से अगर नहीं तो नाम के हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपको कौन सा व्यापार, कौन सा बिजनेस सूट करेगा, वही करिए। उसके साथ जन्म स्थान से किस दिशा की तरफ आप बिजनेस करें, कौन सा बिजनेस करें सूट करेगा, ये देख लीजिए। तीसरी चीज कि हम किस सायत में, यानी किस घड़ी में, किस नक्षत्र में हम बिजनेस प्रारंभ करें कि मैं, हम विफल ना हो, सफल हो और बुलंदियों को छू लें। कारण कि जब आपकी स्वराशि, जैसे आपके लग्न तुला लग्न का है, स्वाति नक्षत्र है, ठीक है, तो आपका देखा जाता है कि भाग्य का कारक कौन सा होगा, नक्षत्र कौन सा आपका भाग्य के लिए उत्तम है और किस दिन तुला राशि पे लक्ष्मी जी की कृपा है, व्यापार की कृपा है, बुध की कृपा है, उसी दिन आपका व्यापार अगर चालू करेंगे, शुभारंभ करेंगे तो निश्चित वो आगे बढ़ते चले जाएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे, कभी आप विफल नहीं होंगे। तो इन सब बातों को ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन भाग दौड़ की ज़िंदगी में जो ऑलरेडी पहले से बिजनेस कर चुके हैं और इन चीज़ों को फॉलो नहीं किए हैं और उनको मालूम गुरुजी मुझे ये सब नहीं मालूम था, पंडित जी से पूछा तो पंडित जी ने कहा शुक्रवार को कर लो, इस दिन कर लो, और मैंने प्रारंभ किया, पूजा पाठ करा, उसके बाद भी विफल हूँ।
फिर भी घबराने की जरूरत नहीं, ऐसे लोगों के लिए ही ये आज का वीडियो पड़ा है, आज का जो उपाय है वो है। प्यारे दर्शकों, मेरा उद्देश्य आपको किसी प्रकार का भ्रमित करना या यूट्यूब पे आपको इधर उधर के प्रयोग बता के एंटरटेनमेंट करना या दो पैसे कमाना, सब्सक्राइबर लाइक का ये उद्देश्य नहीं, बल्कि मेरा उद्देश्य है सनातन संस्कृति और सभ्यता हमारी जो हिंदुस्तान की है, भारत की है, सनातन धर्म के आर्यावर्त भारत खंडे की है, वो आप तक पहुंचाना जो पूर्णतः प्रमाणिक हो, सत्य हो, ताकि हमारी ये विद्याएं, हमारी ये धरोहर जिंदा रहें। आप गुरु परंपरा अंतर्गत, पुत्र कुल वंश परंपरा अंतर्गत आप अपने बच्चों को, बच्चों को बोलिए अपने बच्चों को, इस तरीके से इस विद्याओं को जीवित रखना है। अगर आप हम ये चीज़ नहीं सीखेंगे तो अभी से देख लिए 40% हमारे जो सनातनी भाई बहन हैं वो गैर सनातनियों के यहाँ जाके हाथ जोड़ते हैं, गिड़गिड़ाते हैं और उनका शोषण होता है। आप लोग अच्छे तरीके जानते हैं। ठीक है, सब लोग अपना अपना धर्म अपने यहाँ खुश, हम अपने यहाँ खुश, सभी लोग किसी का अनादर नहीं करना चाहिए। बस ये चाहिए कि आप अपनी चीज़ को जानिए और बच्चों को कहिए कि पहचाने। पुराण में ऐसे ऐसे मंत्र हैं, वेदों में ऐसे ऐसे मंत्र हैं, रामायण में ऐसी ऐसी चीज़ें, महाभारत में ऐसी ऐसी, गीता, श्रीमद् भागवत पुराण में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। कभी समझने की कोशिश ही नहीं किए तो क्या जानोगे। रामायण में ऐसी चीज़ें, मारण, मोहन, वशीकरण, उच्चाटन आप यूं कर सकते हैं। श्रीमद् भागवत के अंदर ऐसे ऐसे मंत्र हैं जिससे आप बड़े बड़े चमत्कार कर सकते हैं। लेकिन ना गुरु बत, आप लोग को, आप लोगों को मिला बताने के लिए, ना आपने कभी समझने की कोशिश की। बहरहाल आज हम बता रहे हैं कि अगर आपका बिजनेस डूब चुका है, कर्ज हो चुके हो, या आपके बिजनेस को किसी ने बांध दिया है, बार बार बांधता है, मशीनें नहीं चल रही हो, फैक्ट्री बंद हो गई हो, कस्टमर भाग जाते हो, कारीगर नहीं रुकते हो, तब आप ये उपाय कर सकते हैं। उठाइए पेन और कॉपी और बोलिए जय सीताराम, लिखिए यह उपाय। ये उपाय कोई साधारण नहीं, बहुत ही अचूक है। मित्रों, आप सबसे पहले ये देखिए कि आपके आसपास किसी के घर में नहीं, जो जमीन पे, जो सरकारी जमीन हो या पार्क हो या कहाँ, सफेद आंकड़ा, श्वेतार्क बोलते हैं, सफेद आंकड़ा जिसे श्वेतार्क बोलते हैं, ये कहाँ पे लगा हुआ है, आप इसको देख लिए। फिर आप तो करना क्या है, विशाखा नक्षत्र में, विशाखा नक्षत्र हम कैसे देखें, आप किस हर महीने में, अब देखिए नवंबर में विशाखा नक्षत्र कब आएगा, गूगल पर डालिए बता देगा, दिसंबर में कब आएगा, जनवरी में कब आएगा, वो बता देगा। उस दिन आपको पांच चीजें लेकर शाम को जाना है उस श्वेतार्क पेड़ के पास।
नंबर एक, आपको गोलोचन थोड़ा सा एक ग्राम। नंबर दो, ब्रह्म कमल की पंखुड़ी एक। नंबर तीन, आपको जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है लक्ष्मी जटा एक ग्राम। नंबर चार, आपको रमा मया, रमा मया क्या है, एक दाना होता है बड़ा खुशबूदार छोटा छोटा होता है, वो लेना है एक ग्राम। पांचवी चीज, आपको एक लक्ष्मी सिंदूर होता है, जैसे काला सिंदूर, कामिया सिंदूर आपने देखा, पीला हनुमान जी को चढ़ता है। लक्ष्मी सिंदूर जो होता है वो हल्का सा गोल्डन कलर, कलर लिए हुए ये आ, आसानी से मतलब पूजा पाठ वाली दुकान पे मिल जाना चाहिए और नॉर्मल दुकान पे नहीं मिलेगा। ये मुश्किल से आपको दो से ढाई सौ रुपये का एक ग्राम मिल जाता है। टोटल सामग्री आपको लगभग दो से ढाई हज़ार के बीच में मिल जाएगी ओरिजिनल। वो ले लेना है, उसको लेके जाना है। वृक्ष के ऊपर थोड़ा से आप दूध छिड़कें, जल छिड़कें और पीला धागा थोड़ा सा लपेट दें किसी एक टहनी में और बोलिए, हे वृक्षराज, हे देवराज, हमारे <clears throat> बिजनेस में, हमारी फैक्ट्री में आपका जो व्यापार चलता हो, लगातार विगत कई वर्षों से घाटा ही घाटा हो रहा, नुकसान ही नुकसान हो रहा, कारण मुझे नहीं पता है, कारण आप ही जानते हैं। आज मैं इसी उद्देश्य के साथ आया हूं, कारण कोई भी हो निवारण आप करेंगे। और शिव भगवान के, शिव भगवान के गणों ने मुझे भेजा है, आप मेरा ये कार्य कर दें, ये निमंत्रण स्वीकार करिए। ये बोलने के बाद आप दूध छिड़क दीजिए, धागा बांध दीजिए और उस पेड़ की जड़ के नीचे ये सारी सामग्री जो आप लाए काले कपड़े में करके दबा दीजिए। और डेली वहां पर जाना है, श्री लक्ष्मी स्रोत का पाठ करना है एक बार, सम्मोहनी सुधा का एक पाठ करना है। लक्ष्मी स्रोत आपको गूगल पर मिल जाएगी, सम्मोहनी सुधा आप किताब ले सकते हैं, मार्केट में मिल जाएगी, वो ले सकते हैं। या सम्मोहनी सुधा का <clears throat> आप पाठ अगर करना चाहते हैं तो मैं आपको बता देता हूं, अमृत सागर एक किताब आती है, उसमें मिल जाएगा। ये दोनों का एक एक पाठ करने के बाद आप चले आएँ। ऐसा आपको सात दिन करना है। सातवें दिन ये सारी सामग्री निकाल लाना है। जब सामग्री आप निकालने जाएंगे तो वो सामग्री आपको उसमें से थोड़ी गली हुई, थोड़ी सी मिटी हुई, थोड़ी सी वो यानी आपस में मिल जाती हैं, ठीक है।
मिलने के बाद घर जब ले आएंगे तो इस तरीके से एक त्रिधातु का वो मंगवाना है आपको, ताबीज टाइप का, ठीक है, जो तीन धातुओं से बना हो। और अगर हनुमान जी का चित्र बना है बढ़िया, नहीं बना तो ओम हनुमते नमः इस पर लिख लीजिएगा। अब इसका ये ढक्कन खोलकर इसके अंदर आप उन सारी सामग्रियों को भर दें। सामग्री भरने के साथ जब आप सामग्री निकाल के लाएंगे तो उस वृक्ष की थोड़ी सी जड़ भी निकाल लेना है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो थोड़ा सा जड़ इसके साथ भरकर फिर वो जो फिल पेपर होता है उसको अंदर पेस्ट कर दें या मोम गला के डाल दीजिए। अब इस कवच को आप लाल धागे में बांधकर अपने व्यापार का स्थान जो है या जहां आपका ठीहा है, जहां आपकी गद्दी है, वहां इसको स्थापित करिए और इस मंत्र का 19 बार जाप करिए। ओम गंगणपते नमः मम सर्वकार सिद्ध्याय एकदंताय विद्महे तन्नो प्रचोदयात। फिर चमत्कार देखिएगा कि आपका व्यापार, कह नहीं रहा हूं, हकीकत बता रहा हूं, आप इसको करिए, अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा चैनल मैं बंद कर दूंगा, चैलेंज इस बात का। इसे इतने कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूं चूंकि चूंकि ये बहुत ही प्रमाणिक चीज है, वेदों की चीज है। इसको करिए और लाभ उठाइए और इसका मतलब जबरदस्त रिजल्ट आएगा। ध्यान रखिए, बहुत से लोग आप लोग सोच रहे गुरुजी ये तो थोड़ा कठिन है, मुझे वहां जाना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, करना पड़ेगा, ये करना। तो प्यारे मित्रों, प्यारे भाइयों, क्या बड़ी उपलब्धि क्या इतना सरलता से प्राप्त हो जाएगी? सोचिए। बड़ी कामयाबी के पीछे बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तंत्र मंत्र, टोटके उपाय एक क्रिया है, ये कोई टोना उतारना या झाड़ा लगाना नहीं है, ये ग्राहक और बिजनेस का मैटर है। बिजनेस का जहां मैटर होता है वहां आप नहीं समझते कि बिजनेस में हमको किनको बुध, बुध ग्रह को भी संभालना पड़ता है, ठीक है, जो भूमि है वास्तु की ऊर्जा को भी संभालना पड़ता है। सुनते जाइएगा, क्यों मेहनत बता रहा हूं। बुध की भी ऊर्जा को व्यापार से संबंधित है और जिस जगह आप स्थान पे हैं वहां की वास्तु को ऊर्जा को, भूमि दोष को, नगर ग्राम के जो देवी देवता होते हैं उनको भी, साथ में आपके जो इष्ट हैं, पंच पांचवा इष्ट हैं उनको भी, ये चारों पांचों चीज को बैलेंस करके सम्मोहनी देवी का वास करके तब ये किया जाता है। तब होता है ग्राहक आकर्षण, वो आपकी तरफ जुड़ेंगे फिर कभी नहीं कटेंगे। साथ में आपके अंदर भी योग्यता होना चाहिए कि ग्राहक ग्राहक से हम कैसे पेश आएं, बहुत नम भाव से। जितना झुकोगे उतना ही मिलेगा। कस्टमर से जितना अच्छा व्यवहार रखोगे, जितना साफ डीलिंग करोगे, उतनी अच्छा व्यापार चलेगा। तो ये उपाय बहुत सटीक है, जो लोग करना चाहे कर लें। हम आप सभी लोगों की सफल होने की कामना करते हैं।
और जो लोग इसको नहीं कर पा रहे हैं या असुविधा है तो वो संपर्क कर सकते हैं, उनकी मदद कर दी जाएगी। बहुत सारे लोगों की नहीं, दो चार पाँच दस लोगों की, ठीक है, हर महीने, इससे ज़्यादा नहीं। वो लोग कैसे संपर्क करें, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिख लीजिए, seven four nine seven two eight eight zero, दूसरा nine double one eight zero three six four zero nine. इन दोनों नंबर पर आप सुबह दस बजे से शाम को पाँच बजे तक कॉल कर सकते हैं। रविवार छुट्टी रहती है। या व्हाट्सअप पे इसके बारे में जानकारी एक लाइन में ले सकते हैं। आपने अपना इतना कीमती मुझे दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। माता रानी आपको धन्यदान से परिपूर्ण रखें, सुखी रखें। ये उपाय करिए, चैलेंज है, कभी फेल नहीं होगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।